हे दोस्तों, आप भी सारा दिन YouTube देखते ही होंगे और साथ ही ये दिमाग में ख्याल भी आता होगा कि अरे यार मेरे पास भी नॉलेज तो है पर YouTube channel कैसे खोलूं। अगर आपके भी दिमाग में ऐसा ख्याल आता है तो इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ how to start your YouTube channel in details. मतलब YouTube channel कैसे खोलना है इसका ए टू जेड प्रोसेस आपको बताऊंगा और ऐसा डिटेल में वीडियो आपको कहीं नहीं मिलेगा। साथ ही दोस्तों आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग्स और हजार सब्सक्राइबर जल्दी से कैसे पूरे करने हैं इसकी ट्रिक भी बताऊंगा, जिसको आपको चैनल में करना बहुत जरूरी है। नहीं करोगे तो चैनल कैसे चलाओगे, इसलिए फटाफट कर लो और वीडियो को एंड तक देख लो। Let's start the video. दोस्तों यहाँ मैं आपको YouTube channel desktop में खोलकर दिखा रहा हूँ। आप चाहे तो मोबाइल से भी खोल सकते हैं। आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, बस क्रोम ब्राउजर के सेटिंग्स में जाकर डेस्कटॉप व्यू पर क्लिक कर देना है, फिर आपका स्क्रीन भी सेम ऐसा ही आ जाएगा।
तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कि आप अपना YouTube channel कैसे शुरू करते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपको YouTube channel खोलने से पहले आपको पहले जीमेल अकाउंट खोलना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूं कि जीमेल अकाउंट कैसे खोलना है। सबसे पहले आपको गूगल में सर्च करना है जीमेल। जैसे आप सर्च करते हैं आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। फिर आपको जीमेल की वेबसाइट में चल जाना है। जब जीमेल की वेबसाइट पर चल जाएंगे तो आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। यहाँ आपको ऊपर की तरफ राइट हैंड साइड में एक ऑप्शन दिख रहा होगा क्रिएट एन अकाउंट, तो उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करते हैं आप इस पेज में आ जाएंगे। दोस्तों यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है। पहले बॉक्स में लिखना है फर्स्ट नेम और उसके नीचे वाले बॉक्स में लिखना है अपना सरनेम। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना नाम लिख देता हूँ। जैसे हम अपना नाम लिख लेंगे उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ आपके सामने ये पेज आ जाएगा। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको दो चीज फिल करना है। यहाँ पर सिंपली आपको अपना डेट ऑफ बर्थ फिल करना है और उसके नीचे आपका जेंडर फिल करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ फिल कर देता हूँ। उसके बाद जेंडर में मैं मेल सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे हमने दोनों भर लिया उसके बाद हम सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। यहाँ पर आपको अपना यूजर नेम सेलेक्ट करना है। आप यहाँ पर यूजर नेम अपने हिसाब से भी सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर आपको गूगल खुद सजेस्ट करेगा कि आपको कौन सा जीमेल के साथ जाना चाहिए। लेकिन अगर आपने अपने YouTube channel का नाम सोच लिया है तो आप सिंपली उसी के नाम पर यहाँ पर यूजर नेम सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने अपना YouTube channel के नाम के हिसाब से अपना यूजर नेम सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद सिंपली मैं नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ आपके सामने ये पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड डालना है, फिर वही पासवर्ड को कंफर्म करना है और कंफर्म करने के बाद सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं आपके सामने ये पेज आ जाएगा। यहाँ पर लिखा गया है confirm that you are not a robot. तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपना वेरिफिकेशन देना पड़ेगा। तो वेरिफिकेशन देने के लिए यहाँ पर आपको अपना फोन नंबर देना होगा। तो मैं यहाँ पर अपना फोन नंबर डाल देता हूँ और नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक किया आपके सामने ये पेज आ गई। फिर आपने जो नंबर डाला है उस पर एक ओटीपी आया होगा। सिंपली आपको उस ओटीपी को यहाँ पर डाल देना है। यहाँ पर डालने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक किया आपके सामने ये पेज आ गया। यहाँ पर आपको अपना रिकवरी ईमेल डालने को कहा गया है। अगर आपके पास दूसरा कोई ईमेल अकाउंट है और आप चाहते हो इन फ्यूचर अगर आप अपना पासवर्ड भूल जाए तो आप अपना रिकवरी ईमेल से अपना अकाउंट रिकवर कर ले, तो आपको अपना दूसरा ईमेल अकाउंट यहाँ पर डालना पड़ेगा। तो मैं अपना दूसरा ईमेल आईडी यहाँ पर डाल देता हूँ। डालने के बाद मैंने नेक्स्ट पर क्लिक कर दिया। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये स्क्रीन आ गई। यहाँ पर बोला गया ऐड अ फोन नंबर। तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर देना है जो इस अकाउंट के लिए आप रजिस्टर करना चाहते हैं, या फिर आप सिंपली इसको स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर अपना फोन नंबर डाल देता हूँ और उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं नेक्स्ट पेज आ गया है जिसमें लिखा हुआ get more from your number. तो सिंपली मैं यहाँ पर यस I am इन पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे इसमें क्लिक करता हूँ आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। फिर यहाँ पर आ गया है रिव्यू और अकाउंट इन्फो, तो सिंपली यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। फिर जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं आपके सामने नया पेज आ जाएगा। इस पेज पर सिंपली आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और I agree पर क्लिक कर देना है। फिर जैसे ही आप I agree पर क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका जीमेल अकाउंट ओपन हो गया है। जीमेल अकाउंट का कंप्लीट सेटअप हो चुका है। अब सिंपली हम ये जान लेते हैं कि YouTube channel kaise banaye. दोस्तों YouTube channel बनाने के लिए आपको सिंपली www.youtube.com पर जाना होगा। इस लिंक पर जाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर यूट्यूब वेबसाइट ओपन हो चुका है। यहाँ पर सिंपली दोस्तों क्या करना होगा, यहाँ पर ए लिखा हुआ है, जहाँ पर ए लिखा हुआ वहां पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने बहुत सारा ऑप्शंस खुल जाएगा, जिसमें पहला ऑप्शन दिया गया है क्रिएट अ चैनल। तो सिंपली आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। यहाँ पर आपको अपना YouTube channel का कुछ इन्फॉर्मेशन भरना होगा, जैसे कि आप अपना YouTube channel का नाम क्या रखना चाहते हैं और उस YouTube channel हैंडल का नेम क्या रखना चाहते हैं, तो वही चीज हमें यहाँ पर भरना है। यहाँ पहला बॉक्स दिया गया है नेम का, तो यहाँ पर आप जो भी अपना YouTube channel का नेम रखना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर लिख देना है। तो आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं उस नेम से यहाँ पर हैंडल ही बन चुका है। तो यहाँ पर आपको और कुछ नहीं करना है, क्रिएट चैनल पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्रिएट चैनल पर क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं हमारा YouTube channel ओपन हो चुका है। दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं कि ये जो पेज खुला हुआ है ये पेज सिर्फ आपको दिखाने के लिए है कि आपका YouTube channel कैसा दिखने वाला है। हमारा मेन काम यूट्यूब स्टूडियो में होने वाला है। तो दोस्तों यूट्यूब स्टूडियो में जाने के लिए आपको यहाँ पर डब्ल्यू पर क्लिक करना होगा। जैसे डब्ल्यू पर आप क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ ऑप्शंस आ गए होंगे और यहाँ पर लिखा गया है यूट्यूब स्टूडियो। तो जैसे कि मैंने आपको बताया आपका पूरा काम यूट्यूब स्टूडियो में होने वाला है, तो आपको सिंपली यूट्यूब स्टूडियो में क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करते हैं आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है वेलकम टू यूट्यूब स्टूडियो. इसके बाद दोस्तों आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर जो पेज है यहीं पर आपका सब काम होने वाला है। यहीं पर आप अपना यूट्यूब वीडियो से रिलेटेड सारे डिटेल्स देखने वाले हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका चैनल डैशबोर्ड ओपन हो चुका है और साथ ही यहाँ पर लेफ्ट की तरफ बहुत सारे ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे content, analytics, comments, subtitle, copyright, earn, customization, audio library, setting, send feedback. दोस्तों मैं आपको बता दूं कंटेंट के अंदर आप जो वीडियो अपलोड करोगे उसकी सारी डिटेल्स रहने वाली है। एनालिटिक्स में दोस्तों रहने वाला है आपका वीडियो का परफॉर्मेंस, आपका वीडियो कैसे परफॉर्म कर रहा है, आपको कितना रेवेन्यू मिल रहा है या आगे जाकर आपको किसके ऊपर वीडियो बनाना चाहिए, वो सारा डिटेल्स आपको एनालिटिक्स में मिलने वाला है।
और साथ ही दोस्तों मैं आपको बता देना चाहूंगा कि आप इसका सब डिटेल्स अपने मोबाइल से भी देख सकते हो। यूट्यूब का एक ऐप आता है वाई टी स्टूडियो, इसमें आप अपना YouTube channel कहीं से भी एक्सेस कर सकते हो और कहीं से भी मैनेज कर सकते हो।
दोस्तों इसके एक एक ऑप्शंस के बारे में बताने जाऊं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए इसके बारे में आपको आगे जाकर बताऊंगा। लेकिन यहाँ पर हम सिंपली ये बात जान लेते हैं कि YouTube channel खोलने के बाद आपको कौन कौन से सेटिंग करने हैं जिससे आप जल्द से जल्द YouTube channel ग्रो कर पाओ। तो चलिए दोस्तों वो सेटिंग्स हम कर लेते हैं। यहाँ पर आपको सिंपली सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे हम सेटिंग्स पर क्लिक करते हैं आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे होंगे, general, channel, upload defaults, permission, community, agreements. लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पर हमें सब ऑप्शंस पर सेटिंग्स नहीं करने हैं, हमें यहाँ पर सिर्फ कुछ ऑप्शंस पर ही सेटिंग करने हैं। जैसे कि मैं आपको पहले ही बता देना चाहूंगा कि यहाँ पर हमें सिर्फ दो ऑप्शंस पर सेटिंग करने हैं। पहला है चैनल, दूसरा है अपलोड डिफॉल्ट्स। तो चलिए दोस्तों पहले चैनल्स की सेटिंग कर लेते हैं। जैसे हम चैनल पर क्लिक करते हैं आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने तीन ऑप्शंस दिखाई दे रहे होंगे। पहला है बेसिक इन्फो, दूसरा है एडवांस सेटिंग्स, तीसरा है फीचर्स एलिजिबिलिटी। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम फीचर एलिजिबिलिटी पर क्लिक कर देते हैं, क्योंकि दोस्तों इसकी सेटिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट है और ये सेटिंग्स आपको करनी ही चाहिए। दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं फीचर एलिजिबिलिटी के अंदर तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे। पहला है स्टैंडर्ड फीचर्स, दूसरा है इंटरमीडिएट फीचर्स, तीसरा है एडवांस फीचर्स। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर स्टैंडर्ड फीचर्स पहले से एनेबल है, दूसरा इंटरमीडिएट फीचर्स आपको एनेबल करना होगा, लेकिन यहाँ पर मेरा एनेबल्ड दिखा रहा है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि इंटरमीडिएट फीचर्स में आपको ज्यादा कुछ सेटिंग नहीं करना है, यहाँ पर सिंपली आपको मोबाइल नंबर रजिस्टर करना है। दोस्तों इंटरमीडिएट फीचर्स में सेटिंग करने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जब आप वीडियो अपलोड करोगे तो आपको थंबनेल भी लगाना होगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं लोग जब वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको इस टाइप का फोटोज दिखाता होगा, तभी आप उस पर क्लिक करते हैं और फिर उनके वीडियोस देख पाते हैं। तो वो जो फोटोज होता है उस फोटोज को अपलोड करने के लिए आपको सबसे पहले इंटरमीडिएट फीचर्स एनेबल करना होगा। उसके बाद दोस्तों आता है एडवांस फीचर। एडवांस फीचर्स में आपको क्या क्या मिलेंगे चलिए देख लेते हैं। दोस्तों एडवांस फीचर्स पर जैसे ही हम क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ नया ऑप्शन आ गया है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर पढ़ लेते हैं। एडवांस फीचर्स एक्सेस करने के बाद आप अपने चैनल में और क्या क्या कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर पहले लिखा गया अपील कंटेंट आईडी क्लेम्स, दूसरा लिखा गया create more live stream daily, उसके बाद लिखा गया अपलोड मोर वीडियोस डेली, आप एक से ज्यादा वीडियो अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद लिखा गया क्रिएट मोर शॉर्ट्स डेली, ये फीचर मिलने के बाद आप एक दिन में शॉर्ट्स भी ज्यादा बना सकते हैं। उसके बाद दोस्तों लिखा गया embed live stream, external links in video description, eligible to apply for monetization. यहाँ पर दोस्तों आप ये फीचर एक्सेस करने के बाद मोनेटाइजेशन के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। दोस्तों आपको तो पता ही होगा मोनेटाइजेशन होने के बाद ही आपको YouTube channel से पैसा आना चालू होता है। तो दोस्तों आपको मोनेटाइजेशन करने के लिए एडवांस फीचर्स एक्सेस करना बहुत जरूरी है। और यहाँ पर राइट साइड में आपको रिक्वायरमेंट्स दिया गया है कि आपको एडवांस फीचर एक्सेस करने के लिए क्या क्या करना होगा। जैसे कि पहला ऑप्शन है वीडियो वेरिफिकेशन, दूसरा ऑप्शन है वैलिड आईडी, तीसरा ऑप्शन है चैनल हिस्ट्री। तो मैं आपको बता दूं कि आपको ये तीनों नहीं करना है, इसमें से सिर्फ एक करना है। जैसे कि आप वीडियो वेरिफिकेशन करवा सकते हैं या फिर आप दूसरा ऑप्शन वैलिड आईडी दे सकते हैं। वैलिड आईडी में आप अपना डॉक्यूमेंट्स दे सकते हैं जैसे कि ड्राइविंग लाइसेंस। तीसरा ऑप्शन है चैनल हिस्ट्री। ये ऑप्शन में दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आप अपना channel advance features channel history के थ्रू एक्सेस करना चाहते हैं तो यहाँ पर दोस्तों यूट्यूब की तरफ से एक से दो महीने तक ऑब्जर्व किया जाएगा। वो लोग सब चीज आपका ऑब्जर्व करेंगे, लाइक आपका ग्रोथ कैसा है, आप कितने वीडियो डालते हो। तो उसके बाद वेरिफिकेशन होने के बाद आपको एडवांस फीचर्स का ऑप्शन ट्राई करने को मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों हम नीचे के दो ऑप्शन पर नहीं जाते हैं, हम सिंपली वीडियो वेरिफिकेशन पर क्लिक करते हैं क्योंकि वीडियो वेरिफिकेशन आसान होता है, इसलिए सिंपली हम वीडियो वेरिफिकेशन के थ्रू फीचर एक्सेस करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको सब डिटेल्स बता दी है। अब यहाँ पर सिंपली एक्सेस फीचर्स पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम क्लिक करते हैं आपके सामने ये पॉपअप आ जाएगा। देखिए यहाँ पर आपको चूज करने के लिए दिया गया है कि आप किस तरह से एडवांस फीचर एक्सेस करना चाहते हैं। तो सिंपली मैं यहाँ पर यूज वीडियो वेरिफिकेशन क्लिक कर देता हूँ और उसे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं नेक्स्ट पर क्लिक किया आपके सामने ये स्क्रीन आ गई। यहाँ पर बोला गया get an email to start verification on your phone. यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ कि यूट्यूब ने आपके ईमेल आईडी पर एक वेरिफिकेशन लिंक भेजा है, तो आपको सिंपली अपना ईमेल खोलकर वेरिफिकेशन स्टार्ट करना है। तो सिंपली दोस्तों हम यहाँ पर गेट ईमेल पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम गेट ईमेल पर क्लिक करते हैं आपके सामने ये पेज आ गया है। यहाँ लिखा गया है we have sent you an email. आपके ईमेल आईडी पर एक मेल आया होगा, आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है, फिर वहां से आपको वेरिफिकेशन स्टार्ट करना है। तो चलिए दोस्तों साइड में हम अपना जीमेल खोल लेते हैं। जीमेल खोलने के बाद आप देख सकते हैं मेरे को यहाँ पर एक मेल आया हुआ है यूट्यूब वेरिफिकेशन का, मैं उस पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद में दोस्तों आपको स्टार्ट वेरिफिकेशन पर क्लिक करना है। स्टार्ट वेरिफिकेशन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक क्यूआर आया हुआ है, आपको इस क्यूआर को अपने फोन से स्कैन कर लेना है ताकि आप आगे का स्टेप कर पाए। तो चलिए दोस्तों सिंपली मैं अपने फोन से इस क्यूआर को स्कैन कर लेता हूँ। जैसे मैं कैमरे से स्कैन करता हूँ मुझे यहाँ पर एक लिंक दिखाई दे रहा है और नीचे लिखा गया गो टू वेबसाइट, तो उस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं क्लिक करता हूँ हमारे सामने ये पेज आ गया है जिसमें लिखा गया अग्री टू वीडियो वेरिफिकेशन। सिंपली आपको यहाँ पर नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पर बॉक्स पर टिक करके I agree के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर लिखा गया है टिप्स फॉर गुड वीडियो और साथ ही नीचे आपको बताया गया है आपको कौन कौन से स्टेप्स फॉलो करने हैं। यहाँ लिखा गया है hold your phone at eye level in front of your face. इसमें बोला गया है कि आपको अपना कैमरा अपनी आंखों की तरफ होल्ड करके रखना है जिससे आपका फेस अच्छे से आ सके। सेकंड लिखा गया है make sure that nothing covers your eyes, nose और mouth such as sunglasses, fabric और हैट। यहाँ पर बोला गया है कि आपका फेस किसी भी चीज से ढका हुआ नहीं होना चाहिए। थर्ड बोला गया है record in a well light spot that is not too bright और टू डीम। दोस्तों इसमें बोला गया कि आपका लाइट कांस्टेंट होना चाहिए, बहुत ज्यादा ब्राइट भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज्यादा डीम भी नहीं होना चाहिए। उसके बाद बोला गया है make sure that you are the only person in the video. इसका मतलब दोस्तों कि इस वीडियो में सिर्फ आप ही रहने चाहिए, आपके साथ कोई और नहीं होना चाहिए। और लास्ट बोला गया कनेक्ट टू वाईफाई नेटवर्क। तो दोस्तों वेरिफिकेशन स्टार्ट होने से पहले आपको इन सब चीजों की तैयारी कर लेनी है और उसके बाद सीधा नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। फिर नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं मेरा वेरिफिकेशन स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर मैंने अपना फेस सेट कर दिया है और थोड़ी देर बाद ये मुझे ऊपर की तरफ देखने को बोल रहा है। फिर मैंने ऊपर की तरफ देखा, फिर आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा वीडियो वेरिफिकेशन हो गया है। यहाँ पर लिखा हुआ अपलोडिंग योर वीडियो, आपका जो वेरिफिकेशन हुआ है वो अपलोड हो रहा है। और फिर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा वीडियो पूरी तरीके से अपलोड हो चुका है। और फिर दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं एडवांस फीचर्स के साइड में पेंडिंग आ गया है। पेंडिंग का मतलब कि आपने जो वीडियो वेरिफिकेशन करवाया है वो यूट्यूब के पास वेरीफाई होने के लिए गया हुआ है और ये वेरिफिकेशन 24 आवर के अंदर वेरीफाई हो जाएगा। तो दोस्तों फीचर एलिजिबिलिटी का सभी ऑप्शन सेट हो चुका है। अब चलिए दोस्तों हम दूसरे ऑप्शन की तरफ चलते हैं। अब हम चलते हैं एडवांस सेटिंग्स के ऊपर। दोस्तों एडवांस सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। आपको यहाँ पर ये चीज सेटिंग करना है। यहाँ लिखा गया है do you want to set your channel as made for kids. क्या आपने जो चैनल बनाया है वो बच्चों के लिए है तो आपको येस पर क्लिक करना है। अगर बच्चों के लिए नहीं है तो आपको सिंपली नो पर क्लिक करना है। तो दोस्तों मेरा जो चैनल है वो बच्चों के लिए नहीं है तो मैं सिंपली यहाँ पर नो पर क्लिक कर देता हूँ। और दोस्तों ये सब सेटिंग करने के बाद आप सेव पर क्लिक करना ना भूले। दोस्तों एडवांस सेटिंग्स करने के बाद चलिए बेसिक इन्फो की सेटिंग भी कर लेते हैं। जैसे बेसिक इन्फो पर क्लिक करते हैं आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पर आपको दो ही बॉक्स दिख रहा होगा। पहले वाले में दोस्तों आपको अपना कंट्री सेलेक्ट करना है। आप जिस भी कंट्री से हैं आपको सेलेक्ट करना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आप अपना कंट्री सेलेक्ट नहीं करते हैं तो आप जो वीडियो अपलोड करेंगे वो अदर कंट्रीज में भी दिखाने लगेगा। प्रॉब्लम ये हो जाएगा दोस्तों कि आपने कंटेंट हिंदी में बनाया है और अदर कंट्रीज में अगर हिंदी में दिखाएगा तो लोग नहीं समझेंगे, इसलिए ये सेटिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आपको अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों कीवर्ड्स का ऑप्शन दिख रहा होगा, ये भी दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है। यहाँ पर दोस्तों आपको टैग्स डालना है। टैग्स में दोस्तों आपका चैनल का नाम रहेगा और आप किस कैटेगरी में काम कर रहे हैं उसके बारे में डालना है। जैसे कि आप अर्निंग के लिए काम कर रहे हैं तो आप यहाँ पर earn money online, make money app लिख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों अगर आपका कैटेगरी गेमिंग है तो यहाँ पर आप गेमिंग से रिलेटेड टैग्स डाल सकते हैं। अगर आपका कैटेगरी एजुकेशन है तो आप एजुकेशन से रिलेटेड टैग्स डाल सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों सिंपली मैं अपना चैनल का नाम लिख देता हूँ, स्मॉल लेटर में भी कैपिटल लेटर में भी। और दोस्तों जब आप ये सब सेटिंग्स कर लेंगे तो आपको सिंपली सेव पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों हमें सेटिंग्स करना है अपलोड डिफॉल्ट्स की। तो चलिए अपलोड डिफॉल्ट पर क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों हमें एडवांस सेटिंग्स पर जाना है। यहाँ पर भी एडवांस सेटिंग्स में आपको कुछ कुछ सेटिंग्स करने होंगे। जैसे कि यहाँ पर आपको अपना कैटेगरी चुनना बहुत जरूरी है। जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आ गए हैं। यहाँ पर आप चूज कर ले कि आपका कौन सा कैटेगरी है। जैसे कि आपका कॉमेडी चैनल है या एजुकेशन चैनल है या एंटरटेनमेंट चैनल है या फिल्म एंड एनिमेशन है या गेमिंग है। तो आपका जो भी कैटेगरी है आपको सिंपली यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। और साथ ही दोस्तों आपको यहाँ पर लैंग्वेज भी सेलेक्ट कर लेना है कि आप किस लैंग्वेज में कंटेंट बनाने वाले हैं। तो मैं यहाँ पर हिंदी सेलेक्ट कर लेता हूँ। एडवांस सेटिंग्स होने के बाद दोस्तों बेसिक इन्फो सेटिंग कर लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको ज्यादा सेटिंग नहीं करना है। यहाँ पर सिर्फ विजिबिलिटी को आप अनलिस्टेड करके रखिए। अनलिस्टेड करने से क्या होगा दोस्तों, जब भी, भी आप वीडियो अपलोड करोगे तो आपका डायरेक्ट वीडियो अपलोड नहीं होगा, आपका।
आपका अनलिस्टेड सबसे पहले होगा। उसके बाद आप जब मन चाहे उस वीडियो को कभी भी अपलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये सब सेटिंग्स हो जाने के बाद आपको सिंपली सेव पर क्लिक कर देना है।
तो ये था दोस्तों चैनल्स के अंदर की सेटिंग्स। अब दोस्तों बाहर से चैनल कैसे दिखने वाला है उसकी सेटिंग्स कर लेते हैं। तो उसके लिए हमें क्लिक करना होगा कस्टमाइजेशन के ऊपर। जैसे ही आप कस्टमाइजेशन पर क्लिक करोगे आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। यहाँ आप देख सकते हैं आपको ऊपर तीन ऑप्शन दिख रहे होंगे, लेआउट, ब्रांडिंग, बेसिक इन्फो। मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इन तीनों ऑप्शंस में क्या क्या सेटिंग्स करना है। पहला है लेआउट, जिसमें आपको दो ऑप्शन दिख रहे होंगे, video spotlight and featured section. Video spotlight के अंदर आप वो वीडियो ऐड कर सकते हैं जिसको आप चाहते हो कि लोगों के सामने सबसे टॉप पर पहले ये वीडियो दिखे। तो यहाँ साइड की तरफ ऐड ऑप्शन पर क्लिक करके आप ऐड कर सकते हैं। चलिए मैं ऐड करके दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं मैंने दोनों ऑप्शंस पर वीडियो ऐड कर दिए हैं और उसके नीचे फीचर्ड सेक्शन में आप वो वीडियो या शॉर्ट्स ऐड कर सकते हैं जो आप चाहते हैं आपके होम पेज में शो करे। तो यहाँ दोस्तों पहले से ही कुछ वीडियो एडेड है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि जो हमने सेटिंग्स की है वो कैसा दिखने वाला है। उसके लिए मैं यहाँ पर पब्लिश पर क्लिक कर देता हूँ और फिर व्यू चैनल पर क्लिक कर देता हूँ। अब आप यहाँ देख सकते हैं मैंने जो वीडियो स्पॉटलाइट पर ऐड किया था वो यहाँ सबसे ऊपर शो कर रहा है और प्ले भी हो गया है। और उसके नीचे शॉर्ट्स का सेक्शन में वीडियो दिखा रहे हैं वो फीचर सेक्शन से ऐड है। अब चलिए दोस्तों हम बैक की ओर चलते हैं और दूसरे ऑप्शन पर क्लिक करते हैं जो है ब्रांडिंग। इसके अंदर आपको तीन ऑप्शन दिख रहे होंगे, जिसमें पहला है पिक्चर, जिसमें आपको अपना लोगो अपलोड करना है। दूसरा है बैनर इमेज, जो आप यहाँ देख सकते हैं ऐसा होता है बैनर इमेज, जिसको आपको बनाकर अपलोड करना है। तीसरा है वीडियो वाटरमार्क, इसमें आप अपना लोगो या चैनल का नेम लिखकर यहाँ अपलोड कर सकते हैं। दोस्तों ये तीनों आप कैसे बना सकते हैं ये जानने के लिए कॉमेंट जरूर करना, इसके ऊपर मैं डिटेल में वीडियो जरूर बनाऊंगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं और तीसरा है बेसिक इन्फो। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है तो इस पर ध्यान जरूर दीजिएगा। यहाँ आपको नीचे की ओर बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे होंगे, जिसमें पहला है नेम, यहाँ पर आपको अपना चैनल का नेम लिखना है, मेरा यहाँ पहले से लिखा हुआ है। दूसरा है हैंडल, वो भी पहले से ही लिखा हुआ है। उसके बाद है डिस्क्रिप्शन। यहाँ पर दोस्तों आपको अपने चैनल के बारे में एक छोटा सा समरी लिखना है कि आप इस चैनल में लोगों को किस चीज के बारे में बताने वाले हैं या इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। तो यहाँ मैं दोस्तों जस्ट एक लाइन में लिख देता हूँ कि आपको रिजल्ट दिखा सकूं। उसके बाद है दोस्तों चैनल यूआरएल, जो पहले से ही दिया हुआ है। उसके बाद है लिंक्स। दोस्तों ध्यान देना ये सेटिंग्स बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ आप अपने अदर सोशल मीडियाज का लिंक दे सकते हो, फिर इसके थ्रू लोग आपसे अदर सोशल मीडिया में भी कनेक्ट हो जाएंगे। तो चलिए मैं ऐड लिंक पर क्लिक करके अपने इंस्टाग्राम का लिंक डाल देता हूँ। लिंक डालने के बाद दोस्तों देख लेते हैं रिजल्ट्स, पर उससे पहले पब्लिश पर क्लिक कर लेते हैं। अब चलिए दोस्तों देख लेते हैं रिजल्ट्स। उसके लिए व्यू चैनल पर क्लिक कर दीजिए और फिर अबाउट पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ आप देख सकते हो दोस्तों डिस्क्रिप्शन भी आ गया है, जिसको पढ़कर लोग आपके चैनल के बारे में जान पाएंगे। और यहाँ नीचे मेरा इंस्टाग्राम का लिंक भी शो कर रहा है, जिससे लोग आपको इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर पाएंगे। तो दोस्तों मैंने आपको कंप्लीट डिटेल्स दे दी है कि आप कैसे अपना YouTube channel खोल सकते हैं। और एक बात दोस्तों मैं यहाँ कहना चाहूंगा कि YouTube channel में कोई ट्रिक देखकर जल्द से जल्द हजार सब्सक्राइबर करने की जल्दी ना करें, क्योंकि अगर आप जल्दी से सब्सक्राइबर बढ़ा भी लेते हो तो आप सीखोगे कब। और दोस्तों शायद ऐसा भी हो सकता है कि यूट्यूब जब आपका चैनल वेरीफाई करे तो आपका चैनल मोनेटाइज ना हो, इसलिए हजार सब्सक्राइबर भी अपनी मेहनत से करने का तजुर्बा ले, आप सक्सेस जरूर होगे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.